Hello everyone, welcome to my channel. आज हम इस वीडियो में ग्रुप थ्योरी यूनिट का एक important symmetry elements axis of symmetry detail में डिस्कस करेंगे, एग्जांपल्स के द्वारा इस कॉन्सेप्ट को समझेंगे। सो Axis Of Symmetry को सी एन के द्वारा डिनोट किया जाता है। सो Axis Of Symmetry क्या होता है, अगर इसका बेसिक डेफिनेशन देखें, so it is an imaginary axis at the centre of a molecule around which if If the molecule is rotated by an angle of 360 degree upon n form an indistinguishable orientation. तो ये बेसिक डेफिनेशन है। इस डेफिनेशन में क्या कहा जा रहा है कि जब हम किसी भी मॉलिक्यूल के सेंटर में एक इमेजिनरी एक्सिस, एक लाइन खींचते हैं, तो और एक लाइन खींचते हैं उस मॉलिक्यूल को फिर 360 डिग्री अपॉन एन, ये एक फॉर्मूला है, इसमें हम आगे जो है एंगल निकालेंगे, तो उसमें अगर हम इसको रोटेट करते हैं तो हमको इनडिस्टिंग्विशेबल ओरिएंटेशन, मतलब कि जो मॉलिक्यूल का पहला स्ट्रक्चर था वैसा ही स्ट्रक्चर हमको प्राप्त होता है। तो फिर उस स्थिति में हम कह सकते हैं कि उस मॉलिक्यूल में Axis Of Symmetry प्रेजेंट होता है। ठीक है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, एक इमेजिनरी एक्सिस हम खींचेंगे किसी भी मॉलिक्यूल के सेंटर में, उसके बाद उसको रोटेट कराएंगे इस एंगल में, ठीक है, उसके बाद फिर हमको सेम इमेज प्राप्त हो गया, तो उसमें होता है Axis Of Symmetry प्रेजेंट। ठीक है, ये जो फॉर्मूला है 360 डिग्री अपॉन एन, यहाँ पे एन का मतलब होता है ऑर्डर ऑफ the axis, मतलब कि नंबर ऑफ कॉर्नर्स। ठीक है, अब यहाँ पे एग्जांपल्स के द्वारा देखते हैं। आ, सबसे सिंपल एग्जांपल हम लेते हैं H2O molecule का। ठीक है, तो H2O molecule का सबसे पहले हम ऑर्डर निकालेंगे। ये जो N होता है इसका मतलब होता है ऑर्डर। ठीक है, तो सबसे पहले ऑर्डर निकालना कैसा है, आ, सिंपल सा आप स्ट्रक्चर को देख के ऑर्डर निकाल सकते हैं। ये H2O, H2O molecule का जो है स्ट्रक्चर है, एक ऑक्सीजन एटम, दो हाइड्रोजन एटम। तो यहाँ पे आप देखेंगे ऑक्सीजन से, तो यहाँ पे दो हाइड्रोजन एटम है, मतलब दो कॉर्नर्स हैं। तो जितने नंबर ऑफ कॉर्नर्स होंगे स्ट्रक्चर में वही क्या कहलाता है, उस, आ, उसका जो है ऑर्डर कहलाएगा उस मॉलिक्यूल का। ठीक है, तो ये ऑर्डर कितना है, दो है। अब 360 डिग्री अपॉन एन, तो एन के जगह दो रखेंगे तो हमारा क्या निकल जाएगा, एंगल निकल जाएगा, जिस एंगल में हमको इस मॉलिक्यूल को रोटेट करना है। ठीक है, तो क्या निकलेगा, 180 डिग्री। ठीक है, तो 180 डिग्री हमारा क्या निकल गया, ये एंगल निकल गया। इस एंगल में हमको जो है रोटेट करना है, और कितने बार करना है, दो बार, क्योंकि हमारा ऑर्डर कितना है, दो है। तो यहाँ पे क्या होगा, C2 axis of symmetry कहा जाएगा। यहाँ पे बेसिकली इसको किससे डिनोट किया जा रहा है, CN से डिनोट किया जा, जा रहा है, जहां पे N में हम क्या लिखेंगे, ऑर्डर। ठीक है, ऑर्डर लिखेंगे, तो ऑर्डर हमारा कितना है, दो, तो मतलब कि कितना है हमारा C2 axis of symmetry जो है H2O molecule में प्रेजेंट है। अब इसको आप कैसे दर्शाएंगे इस स्ट्रक्चर में, तो देखिए ये H2O molecule है। अब इसके बीचों बीच एक इमेजिनरी हमने ये क्या खींचा है, लाइन खींचा है। अब ये इमेजिनरी, आप जस्ट इमेजिन करेंगे, ये बेसिकली थ्री डी में इमेजिन करने के लिए होता है। ये जो है H, ये जो है H1 है, ये H2 है।
H one H two मतलब इसको बस नाम दिया गया है, सेम हाइड्रोजन एटम ही है। तो इसको हम जब 180 डिग्री में रोटेट करेंगे तो ये H one वाला H इधर आ जाएगा, H2 वाला H इधर आ जाएगा, ठीक है। ये हो गया हमारा C21, ठीक है। मतलब दो, दो बार हमको करना है तो उसमें हम एक बार 180 डिग्री में रोटेट करेंगे तो ये स्ट्रक्चर प्राप्त होगा। उसके बाद फिर एक बार हम रोटेट करेंगे तो हमको ये स्ट्रक्चर प्राप्त होगा। और ये दोनों स्ट्रक्चर को आपको मैच करके देखना है, ठीक है। पहला स्ट्रक्चर और आखिरी स्ट्रक्चर दोनों अगर सेम है, ठीक है, ये मतलब कि क्या है, इनडिस्टिंग्विशेबल ओरिएंटेशन है, किसी भी प्रकार का इनमें चेंजेस नहीं हुआ, ठीक है, मतलब हमको सेम इमेज प्राप्त हो गया, मतलब कि H two O molecule में axis of symmetry C N present है, ठीक है। In H two O molecule C two axis of symmetry are present, ठीक है। सी एन मतलब कि सी टू, क्योंकि दो क्या है, नंबर ऑफ ऑर्डर, ठीक है। ये समझ में आ गया आपको। सो ये सिंपल सा है। अब एक और एग्जांपल देख लेते हैं, जैसे कि ये हमारा है अमोनिया एन एच थ्री, ठीक है। इसका स्ट्रक्चर इस प्रकार होगा। तो इसमें भी हम एक इमेजिनरी एक्सिस खींचेंगे, ठीक है। यहाँ पे ये भी थ्री डी में ही आपको इमेजिन करना है। तो सबसे पहले इसका हमको क्या निकालना है, ऑर्डर निकालना है। तो ऑर्डर कैसे निकालेंगे, अगर यहाँ एन से हम कंसिडर करें तो तीन कॉर्नर्स हैं, तो तीन कॉर्नर्स, नंबर ऑफ कॉर्नर्स क्या होते हैं, ऑर्डर होते हैं। तो ऑर्डर हमारा क्या हो गया, तीन हो गया। अब हम इसको क्या निकालना है, हमको एंगल निकालना है। तो 360 डिग्री अपॉन एन जो हमारा फॉर्मूला होता है, एन के जगह हम क्या लिखेंगे, तीन लिखेंगे, तो हमारा 120 डिग्री एंगल निकल जाएगा। मतलब इसको हमको क्या करना है, तीन बार 120 डिग्री में जो है रोटेट करना है, जिससे हमको सेम जो स्ट्रक्चर है वो प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। तो कैसे देखिए, यहाँ पे एक हमने एक्सिस खींचा है, इमेजिनरी एक्सिस। उसके बाद सबसे एक बार पहले क्या करेंगे, 120 डिग्री में जो है पहले हम इसको रोटेट करेंगे, ठीक है। तीन बार करना है तो 120 डिग्री में करेंगे। तो यहाँ पे जो है ये बेसिकली जो हाइड्रोजन एटम है इसी का ही पोजीशन चेंज होगा। जैसे ये इधर आएगा 120 में, मतलब तीनों जो है 120 डिग्री में घूमेंगे। उसके बाद ये पोजीशन होगा। फिर सेकंड टाइम एक बार और हमको जो है इसको रोटेट कराएंगे, फिर एक बार और थर्ड टाइम कराएंगे तो हमको जो ओरिएंटेशन है वो सेम प्राप्त होगा, ठीक है, पहला और आखिरी का। यहाँ पे आपको सेम दिख रहा होगा, लेकिन बेसिकली ये हाइड्रोजन का एटम जो है ये अपना पोजीशन चेंज कर रहे हैं। तो आपको इस प्रकार से शो करना है आपके एग्जाम में, क्योंकि आपको एग्जाम में एग्जाम्पल्स को इस प्रकार स्ट्रक्चर से शो करेंगे तभी जो है आपको फुल मार्क्स मिलेगा, ठीक है। ऐसे जस्ट एग्जाम्पल लिख देने से नहीं होगा, ठीक है। आपको बेसिक समझना होगा कि हम यहाँ पे हमने क्या किया है, तीन बार इसको रोटेट किया है तो हमको ये जो है इमेज प्राप्त हुआ जो कि पहले का था सेम टू सेम, ठीक है। तो इस प्रकार क्या हो जाएगा कि in N S three ammonia molecule has C three axis of symmetry, ठीक है। तो C three axis of symmetry इसमें प्रेजेंट है। इस प्रकार से हम निकालते हैं Axis Of Symmetry किसी भी मॉलिक्यूल का, ठीक है। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है Axis Of Symmetry. इस प्रकार आप और भी एग्जांपल्स दे सकते हैं। ये प्रॉपर नोट्स मैं आपको थ्योरी एग्जाम के पर्सपेक्टिव से प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो टू एंड थ्री मार्क्स में पूछा जाता है axis Of Symmetry क्या है, तो आप जो है इसको लिख सकते हैं थ्योरी एग्जाम में। एंड आगे हम पॉइंट ग्रुप वगैरह भी पढ़ेंगे तो उसमें भी बहुत इंपॉर्टेंट है। बेसिकली ये जितने भी हम symmetry element डिस्कस कर रहे हैं उसको किसी एक मॉलिक्यूल में सभी ऑपरेशंस को करके देखना होता है, सभी symmetry elements को देखना होता है। सो उसको आगे हम पॉइंट ग्रुप पढ़ेंगे तो उसमें सीखेंगे। यहाँ पे आपको बेसिक कॉन्सेप्ट आना चाहिए कि axis Of Symmetry क्या है, किस प्रकार से इसको अप्लाई किया जाता है। एंड अगर आपको Handwritten Notes चाहिए आपके थ्योरी एग्जाम्स के लिए तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, टॉपिक मैच कर सकते हैं symmetry and group theory in chemistry unit के। ये इन सभी टॉपिक्स के डिटेल Handwritten Notes आपको पीडीएफ में मिल जाएंगे। पीडीएफ का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, तो वहां आप चेक कर सकते हैं एंड वहां से आप नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं, जो डेफिनेटली आपके एग्जाम प्रिपरेशंस के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। तो ये टॉपिक्स आप अपने सिलेबस से मैच कर सकते हैं। अगर आपके सिलेबस में सेम टॉपिक्स हैं तो आप डेफिनेटली नोट्स ले सकते हैं, उसमें आपको सभी टॉपिक्स डिटेल में मिल जाएंगे जो आपके एग्जाम प्रिपरेशंस के लिए हेल्पफुल होगा। एंड अगर वीडियो हेल्पफुल है तो आगे के वीडियोस देखने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिए। Thank you so much for watching.